और संजारी बालोद विधानसभा से राकेश यादव को BJP प्रत्याशी बनाया गया है, जहां पहली बार उनके विधानसभा क्षेत्र में आगमन पर कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों ने फूल माला पहनाकर उनका जोरदार स्वागत किया और इस दौरान जमकर आतिशबाजी भी की गई। बता दें कि BJP ने उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी की है, जिसमें पूर्व नगरपालिका अध्यक्ष राकेश यादव को टिकट मिला है। संजारी बालोद से उम्मीदवार बनाए जाने के ऐलान के बाद संजारी बालोद विधानसभा क्षेत्र में जश्न का माहौल है।
भारतीय जनता पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं का मैं हृदय से आभार व्यक्त करता हूं, जिनके प्रयत्न से पार्टी ने मुझको यहां तक किया। एक बूथ में काम करने वाले कार्यकर्ता को भारतीय जनता पार्टी ने विधानसभा का टिकट दिया है, मैं उनका हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। इस आताताई सरकार जो लगातार जन विरोधी कार्य कर रही है, उस सरकार को उखाड़ फेंकने के लिए अब नहीं सही वो बदल के रही वो, और बालोद में अवैध शराब सट्टा और ये रेत का जो अवैध कारोबार हो रहा है, उसके लिए मैं लगातार संघर्ष करके इसको रोकने का प्रयत्न करूंगा।